तो आज के वीडियो जो होने वाला है कि हम वन लाइनर GK पढ़ने का सही तरीका के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो हम कोई भी एग्ज़ाम का तैयारी करते हैं तो वन लाइनर जो GK हम पढ़ते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हम अक्सर रिवीजन के दौरान पढ़ते हैं या फिर जब भी पढ़ते हैं तो हम पढ़ तो लेते हैं, लेकिन उसका सही तरीका हमको पता नहीं रहता है बहुत लोगों को। तो उसका पढ़ने का जो सही तरीका है वो देखिए किस तरह से है। जैसे कि कोई क्वेश्चन आप पढ़ लिए तो उसके बारे में आपको पूरा जानकारी होना चाहिए कि पढ़ लिए निकल गए। जैसे मान लीजिए लीजिए क्वेश्चन हम कर रहे हैं कि गोवा राज्य की की स्थापना कब हुई, ये क्वेश्चन आया, आप 1987 पढ़ लिए वहाँ और आगे बढ़ गए। तो ऐसा ऐसा तो करना ही है, चलिए पढ़ के निकल गए तो चले गए, लेकिन आप गोवा के बारे में क्या-क्या जानते हैं इसके बारे में भी आपको होना चाहिए कि आप इसके बारे में क्या-क्या जानते हैं। जैसे कुछ कुछ जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो आपको जानना ज़रूरी है। जैसे गोवा की स्थापना तो आप पढ़ ही लिए, गोवा की मतलब गोवा की राजधानी क्या है, पणजी। मतलब गोवा के बारे में कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे उसके लार्जेस्ट सिटी, सबसे बड़ी जो सिटी है वो कौन है, वास्को डी गामा। और चीफ मिनिस्टर मान लीजिए अगर करंट में थोड़ा मोड़ा करंट भी इसमें आपका कवर हो जाएगा, सारा चीज़ यहाँ से आपको निकलेगा। इंडिया का सबसे छोटा स्टेट है, जिसकी बाउंड्री किस किस से लगती है, तो मैप में देखेंगे तो आपको और ज़्यादा ज़्यादा जो वहाँ से क्लियर हो जाएगा है कि ये आज़ाद कब हुआ, मतलब कब भारत का ये अभिन्न अंग बना, और इस पर मतलब अभिन्न अंग बनने से पहले इस पर किसका राज था। जैसे पुर्तगीज़ लोग करीब 450 साल तक इंडिया मतलब गोवा में राज किए थे, उसके बाद यहाँ से गए 1961 में। ज़्यादा जैसे गोवा जो है वेस्टर्न घाट का रेंज जो है उसमें पड़ता है, तो वेस्टर्न घाट के बारे में आप क्या-क्या जानते हैं, ये एक चीज़ आ जाएगा आपका। मतलब आप देखिएगा कि आपको एक क्वेश्चन से आपका बहुत सारा डाउट्स भी क्लियर होगा और वहाँ से आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। अभी बोलिएगा नहीं कि मैथ्स में ही सिर्फ कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट हर जगह होता है, चाहे आप GK पढ़ रहे हो, मैथ पढ़ रहे हो या फिर रीजनिंग पढ़ रहे हो। GK में भी कॉन्सेप्ट वाइज अगर पढ़ते हैं तो वहाँ भी रटने का कहीं कहीं भी कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे अपना ही बात करें तो हमको बहुत चीज़ क्या होता है कि याद नहीं होता था, लेकिन इस तरह हम रिलेट करके कोई शॉर्ट ट्रिक कुछ नहीं बना बनाते थे। जो आपका जो एक से एक से एक चीज़ दूसरे से रिलेट करके हम पढ़ने से क्या होता है कि आपस में जो एक जाल तरह का आपका दिमाग में बन जाएगा और कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आपका टू द पॉइंट जो आप सही एकदम जवाब देंगे। तो वन लाइन पढ़ने का जो सही तरीका है यही है कि आप उसके बारे में मतलब कोई क्वेश्चन आ गया, भले समय लग रहा है, भले आपको 10 क्वेश्चन बनने में पढ़ने में मान लीजिए कि हो सकता है कि आपको 10 को कहीं कोई 100 क्वेश्चन पढ़ रहा है तो आप 10 ही क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, लेकिन वहाँ क्या हो रहा है कि 10 क्वेश्चन पे आपका अच्छा से पकड़ हो जाएगा, उस 10 क्वेश्चन में दस क्वेश्चन, दस दस क्वेश्चन निकलेगा। तो आप बताइए कि आप 100 क्वेश्चन यहाँ भी कवर कर लिए और कोई 100 क्वेश्चन पढ़ के कवर कर लिया तो अलग, मतलब उसके लेवल में आप कहीं आगे बढ़ गए, क्योंकि आप जो भी पढ़ रहे हैं एक क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो रहा है।
तो भले कम ही पढ़िए, लेकिन जो भी पढ़िए पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करके पढ़िए, चाहे GK हो, चाहे दस ही क्वेश्चन पढ़िए, सौ दिन भर में मान लीजिए पचास क्वेश्चन भी पढ़ते हैं, अगर वहाँ पे अगर कॉन्सेप्ट क्लियर कर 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 पढ़ते हैं एक एक क्वेश्चन का, तो आपका कॉन्फिडेंस भी बहुत ज़्यादा हाई होगा और पढ़ने में भी मज़ा आएगा, और समझ में जितना ज़्यादा आएगा उतना पढ़ने में मज़ा आता है। कि और रटना एकदम बिल्कुल नहीं है कि हम वो राम श्याम करके कुछ लगा के बना लेते हैं तो वो क्या होता है आपके दिमाग में कुछ समय के लिए तो रहता है, लेकिन जब जैसे एग्ज़ाम में आइएगा सब भूल भाल जाइएगा। क्योंकि होता क्या है कि हमको बहुत चीज़ याद करना पड़ता है, एक चीज़ तो नहीं है कि एक में राम श्याम लगा के हम याद कर लें तो फिर बा, बा, बाकी में काम कर जाएगा। तो पढ़िए इस तरह के तरीक़ा से कि आपका एक चीज़ मतलब क्लियर हो ही हो, साथ में बहुत सारा डाउट्स भी आपका क्लियर हो जाए। तो ये सब चीज़ करने से मतलब सिंपल सिंपल और बेस्ट तरीका यही है कि आप शॉर्ट ट्रिक में ज़्यादा फंसने का कोशिश ना करें कि शॉर्ट ट्रिक कुछ समय के लिए याद होता है, फिर वो जाके वहीं का वहीं रह जाता है। शॉर्ट ट्रिक क्लिक कर गया तो अच्छा है, नहीं क्लिक किया तो बस घूमते रहिए। और कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है, अगर नहीं भी आपको याद आ रहा है तो जैसे मान लीजिए सपोज आप गोवा के बारे में क्वेश्चन आ गया कि सबसे मान लीजिए आप नहीं जानते हैं कि सबसे छोटा राज्य कौन सा है, मान लीजिए आप गोवा भूल गए कि गोवा राज्य नहीं है, आप मैप में क्लियर हो गए कि कौन सा स्टेट कहाँ पे है, आपके दिमाग में है कि सबसे बड़ा सबसे छोटा छोटा, मतलब आपके दिमाग में क्लियर रहेगा, कॉन्सेप्ट से पढ़े होंगे मैप मैप के द्वारा, तो वहाँ आपका गोवा देखिएगा, गो, गोवा एकदम छोटा सा राज्य दिखेगा, तो वहाँ से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर मतलब पता चल जाएगा कि गोवा सबसे छोटा राज्य है। और आपको इधर से मान लीजिए सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो वो मान लीजिए ऑप्शन में देखते हुए मान लीजिए आपका मान लीजिए राजस्थान रहेगा तो राजस्थान बड़ा आप देखिएगा, फिर मान लीजिए ऑप्शन में आपका इधर इधर हरियाणा रहेगा, पंजाब रहेगा, हिमाचल प्रदेश रहेगा, तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वहाँ सीधे आप राजस्थान मार के निकल जाएंगे, इसकी सबसे बड़ा राज्य यही है, भले याद रहे ना रहे। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करके पढ़िएगा तो बहुत ही अच्छा होगा। और वन लाइनर वन लाइनर पढ़ पढ़ते हैं तो पढ़िए, लेकिन फुल्ली कॉन्सेप्ट वाइज पढ़िए, चाहे दस ही क्वेश्चन पढ़िए, जहाँ लोग सौ क्वेश्चन पढ़ते हैं वहाँ दस ही क्वेश्चन पढ़िए, लेकिन फुल कॉन्सेप्ट वाइज पढ़िए, उससे कॉन्फिडेंस भी हाई होगा और मज़ा भी आएगा। और जितना समझ में आता है उतना अच्छा लगता है और उतना पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.